नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जी मध्रदेश 36 गड़ पर आपकी साथ मैं हूँ सुनाली सेंग भुपाल से बड़ी खबर सामने आ रही है मोहन सरकार के का बड़ा फैसला यहाँ पर देखने को मिला है भगवान श्री कृष्ण से जुड़े स्थान विक्सित होंगे भगवान श्री राम से जुड़े स्थान तीर्थ बनेंगे भगवान श्री कृष्ण की लीला के स्थान भी तीर्थ बनेंगे राम वन गमन पत और श्री कृष्ण पाथे बनाने की नर्देश दिये गया है चुत्रकूट में कलेक्टर को चार्ज लेने की नर्देश दिये गया है चुत्रकूट धाम में योचना पर जो काम है वो भी शुरू हो गया है तो ये बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे है मोहन सरकार की ओर से ये बड़ा फैसला लिया गया है भगवान श्री कृष्ण से जुड़े स्थान विक्रस्त होंगे भगवान श्री राम से जुड़े स्थान भी तीर्थ बनेगे भगवान श्रीकृष्ण की लीला के स्थान को भी तीर्थ बनाया जाएगा इसके लावा राम वन गमन पत और श्रीकृष्ण ने पाथे बनाने की नरदेश भी दिये गए हैं मड़वेश सरकार भगवान स्री राम और बन गवनपत रथा स्रीकृष्ण पाथे अर्था भगवान स्री राम ने मड़वेश के जिन जिन इस्थानों से यात्रा की हो सित्रकूट के आवा गमन का मार्व या लंका विजय के परश्याद पुना अध्या प्रयांड का जो मार् मड़वेश सरकार लगाता रहा हूं प्रत्यक स्थान पर भगवान की लीला जा हुई है जहां उनके चरण धरें उन्हें स्थानों को विक्सित करने जा रही है मुझे इस बात की परसनाता है कि आज हमारी मीटिंग में हमने विस्तार से उस स्थानों को जो चिनित की गई थ चुक्रत किये बल्कि उनको विक्सित करने के लिए यथा योग्य तुरंत हमने अपने निर्देश जारी किये हैं साथ साथ भगवान में जा गैरा वर्स चित्रकूट धाम में गुजा रहे हैं उसके प्राधी करिंट के सकृता के अधार पर कलेक्टर को चार्ज लेने के न प्रण्द भवी प्यमाने पर भगवान जाम का वो सारा काल एक परसी स्मर्णी हो जाए और दर्सनी हो जाए उसके काम हमने प्राध्र किया है तो देखिए मोहन सरकार की ओर से बड़ा फैसला लिया गया है भगवान श्री कृष्ण से जुड़े स्थान विकसित होंगे इसके लावा भगवान श्री राम से भी जुड़े स्थान तीर्थ बनाये जाएंगे भगवान श्री कृष्ण की लीला के स्थान को भी तीर्थ वहीं राम वन गमन पत और श्री कृष्ण पाथे बनाने के भी निर्देश यहाँ पर दिये गए हैं मुख्य मंत्री की ओर से चलिए अधिक जानकारी के साथ हमारे स्थायोगी आकाश दिवेदी लाइफ जुड़के हैं आकाश मोहन सरकार की ओर से ये बड़ा फैसला की भगवान श्री कृष्ण से जुड़े स्थान विक्सित होंगे इसके लावा राम वन गमन पत का भी मुख्य मंत्री ने जिक्र किया है टूरिज्म के शित्र में किस तरीके से एमपी विक्सित हो उसे लेकर कितना बड़ा फैसला और मर्तपुर्ण फैसला इसे माना जाए दिखें बाब मध्रवदेश की मोहन सरकार धर्म की नईया पर सवार है और यही वज़ा है कि अब राम वन गमन पत के बाद श्री कृष्ण पाथे का निर्मार मध्रवदेश में किया जाएगा ये एमपी की मोहन सरकार ने तै किया है मुख्य मंत्री ने इस सम्मद में अपसुरों को दिशा निर्देश भी दिये है दरसल एक बैठक मुख्य मंत्री ने की थी और उस बैठक के बाद स्रीयम ने कहा है कि राम वन गमन पत के आधार पर श्री कृष्ण पाथे का निर्मार किया जाएगा जैसे उज्जैन में श्री कृष्ण की सिक्षा दिक्षा हुई इसके साथी जाना पाओ में भगवान परशुराम ने उन्हें सुदर्शन चक्र दिया धार में रुकमरी के हरन का जो पवित्र चित्रन है ये जो तमाम जगह हैं इन जगहों का विकास धार्मिक स्थान के तौर पर किया जाएगा और चित्रकूट में क्योंकि भगवान राम मंदाकनी के किनारे रहे तो चित्रकूट का भी विकास उसी अनुसार होगा मुक्यमंत्री ने कहा है कि जो अयुद्ध्या दर्शन करने जा रहे हैं वो चित्रकूट भी पहुँचे तो भगवान राम के साथ श्री कृष्ण का जो इस्थान जहाँ जहाँ श्री कृष्ण मद्धपदेश में रहे उन इस्थानों का विकास मद्धपदेश सरकार कराएगी इससे परियतन तो बढ़ेगा ही परियतन के साथ साथी जो शद्धालू है वो बड़ी संख्या में पह प्रादिकरण की सकृता के आधार पर कलेक्टर को चार्ज लेने के निर्देश भी दिये गए हैं क्योंकि चित्रकूट में समचित विकास मद्धबदेश सरकार कराएगी यहाँ पर भगवान राम लंबे वक्त तक रहे मंदाकिनी के किनारे और मुख्यमंत्री ने कहा है कि यह मद्धबदेश का सौभाग गिरा है और यही वज़ा है कि दोनों से जुड़े जो इस्थान है उन इस्थानों को सरकार डवलप कराएगी ठीक है आकाश बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारियाम तक पहुँचाने के लिए